Hello friends, welcome back to my channel. आज हम partnership के एक कंसेप्ट को समझते हैं और यह क्वेश्चन एसएससी सीजीएल 2018 टीयर टू में आया हुआ था, तो इसे हम समझते हैं। ए, बी और सी एक व्यवसाय शुरू करते हैं। ए कुल पूंजी का तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट निवेश करता है, बी शेष पूंजी का पच्चीस प्रतिशत निवेश करता है और सी उसके बाद शेष राशि निवेश करता है। यदि वर्ष के अंत में कुल लाभ एक लाख बासठ हज़ार है तो लाभ में ए का हिस्सा क्या है? तो देखिए, अगर आप बेसिक से इसको बनाते हैं तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता। इस क्वेश्चन को समझने में क्या था कि सभी जो निवेश कर रहे हैं सभी के लिए टाइम यहाँ पे इक्वल है, सभी के लिए टाइम यहाँ पे इक्वल है और पूछ भी रखा है ए का। तो यहाँ पे देखिए ए जो है कुल पूंजी का तैंतीस से ही एक बटे तीन परसेंट निवेश करता है। तो सिंपल सी बात है, जितना पैसा निवेश करेगा उसी के अनुसार उसे प्रॉफिट होगा यानी लाभ होगा। तो तैंतीस से ही एक बटे तीन परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे तीन, तो ए ने अपने पूंजी को एक बटे तीन से लगाया तो लाभ उसे एक बटे तीन से मिलेगा और यहाँ पर कुल लाभ कितना है एक लाख बासठ हज़ार, तो इसी का एक बटे तीन भाग उसे लाभ भी होगा एक लाख बासठ हज़ार। जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपका चौवन हज़ार यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो इतना इजी क्वेश्चन सीजीएल के मेंस में पूछ रखा था। अगर इसी में बी और सी का पूछता तो फिर थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता। देखते हैं बी और सी हम किस तरह से निकालेंगे। देखिए यहाँ पे ए कितना कर रहा है, ए बी और सी रेशियो से हम चलते हैं। ए वन थर्ड कर रहा है और बी शेष पूंजी का, शेष पूंजी अब क्या रह गया दो बटे तीन, इसका पच्चीस परसेंट कितना हो जाएगा एक बटे छः। अब सी जो है शेष का, अगर हम यहाँ पे मान लें टोटल जो कैपिटल होगी हमारे पास छः, तो अब यहाँ पे कितना, अगर हम छः मान लेते हैं इस तरह के जब फ्रैक्शन आता है तो छः का एक बटे तीन कितना होता है दो, और यह कितना होता है एक। तो इस तरह से सी कितना लगाता, सी कितना लगाता तीन तो लग चुका, बचा तीन। तो इस तरह से भी आप शॉर्ट से भी बना सकते थे। तो तीन दो पाँच एक छः, छः हमने माना और छः ही यहाँ पे क्या है इसका कैपिटल की रेशियो है और प्रॉफिट का रेशियो है, क्योंकि टाइम यहाँ पे इक्वल है। अब छः के वैल्यू एक लाख बासठ हज़ार। अगर बी का पूछता तो बी का रेशियो क्या था एक, तो एक से हम फाइंड कर लेते हैं। अगर सी का पूछता तो सी का वैल्यू क्या था थ्री, और थ्री का फाइंड कर लेते। तो इस तरह से हम ए बी सी की रेशियो सॉरी उनकी कैपिटल निकाल सकते थे। तो यह क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आया हुआ था, बहुत ही ईजी है। उम्मीद करता हूँ आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे।
और वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें। यह partnership की एक टॉपिक थी। आज के लिए इतना ही था। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और धन्यवाद।